है गाइस वेलकम बैक तो मैं यूटूब चैनल तोड़े वी विल टॉक अबाउट रेटेल एंड क्यूएसार जॉबस इन होटल मेहमेंट बहुत लोग एवन 70-80% लोग को यह लगता है कि होटल मेहमेंट करने के बाद जो उनका जॉब है जो केरियर है उनका प्लेस्मेंट है और इवन लगना भी चाहिए क्यूंकि जो उनका पर देजर को उसमें आप वर ट्रेनिंग करते हैं इस startup होटल मेहमेंट करने के बाद होटल मेहमेंट करने के बाद होट जैसे कि आप cruise जा सकते हो, airlines में जा सकते हो, multiplex में जा सकते हो, retail में जा सकते हो, फिर resort में जा सकते हो, restaurant, QSR, इन सभी जगों पे आप job ले सकते हो, जो आपकी placement है वो लग सकती है, बट इस वीडियो में मैं दो sector के बारे में बात करने वाला हूँ, retail and QSR के बारे में, तो बात करते हैं सबसे पहले retail के बारे में, retail के बारे में आपको पता होगा, जैसे कि Barta है, Wrangler है, Nike है, Adidas है, Kelvin Clain है, जो कि अलग-अलग cities में हैं, अलग-अलग location पे हैं, यह सिर्फ मैं companies की example दे रहा हूँ आपको retail company समझाने के लिए, और यह जो company है, retail जो company है, वो अलग-अलग hotel management college में जाती है, और interview conduct करती है, और guys मैं आपको बताने चाहूँगा, retail में भी आपको MT और OT का opportunity मिलता है, यानि MT मतलब management trainee, और OT मतलब operational trainee, यानि अगर आप interview का crack कर देते हो, तो आप direct store, store का manager बन पाऊगे या assistant store manager बन पाऊगे, देखें, बहुत लोग को hotel industry से बहुत सारे complaints है कि hotel industry का जो काम होता है, बहुत ज्याज़ा होता है, या उनका जो काम है वो पसंद नहीं आता है, तो मैं आपको बताऊँगा कि retail में आपको salary भी अच्छी मिलती है hotel industry से और जो work होता है, वो workload होता है, वो hotel industry से कम होता है, तो अगर आपका मन है retail में जाने के लिए तो आप जरूर interview देके आप retail में जा सकते हो, तो ये बात मैंने बता दी आपको retail के बारे में, अब हम लोग बात करेंगे QSR के बारे में, तो QSR का मतलब बहुत लोगों को नहीं पता होगा, बट मैं कुछ example से आपको समझा जाता हूँ, QSR का मतलब होता है quick service restaurant, जैसे कि आपने cities में देखा होगा pizza hut, फिर वहीं पे आपका KFC, Domino's, Subway, बहुत सारी जो variety of restaurant आपने देखा होगा, एक hotel और QSR जो company है, उसका मैंने empty crack किया है, हाली में मैंने post भी किया था, तो guys, आप QSR में भी जा सकते हो, इसमें भी आपको इस salary हो अच्छी होती है, अगर hotel से compare करते हो, जो काम होता है, वो workload होता है, जो hotel industry से थोड़ा कम होता है, और इसमें promotion भी आपको अच्छा मिलता है, तो यहाँ पे आप, अगर empty OT crack कर लेते हो QSR और retail में, अगर आपको मन है कि hotel industry में ना जाके retail और QSR में जाए, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा opportunity है, तो guys, यहाँ पे मैंने बात किया QSR और retail shops के बारे में, जहाँ पे आप जा सकते हो, और अपने जो carrier है, वो build कर सकते ह इसके लाबा और भी sector है, जो मैंने आपको starting में बताया, airlines, cruise, multiplex, banks में भी even आप try कर सकते हो, और hotel industry तो है, तो अगर आपको hotel industry नहीं पसंद दाता है, तो आप different different जो companies है, जो different different sector है, उसमें भी try कर सकते हो, तो guys, आज के वीडियो में इतना ही, I hope, अब आपको समझ में आ गया होगा, कोई भी confusion नहीं होगा, कि hotel management करने के बाद, आप retail as well as QSR में भी जा सकते हो, और अगर आपको और भी different sector के उपर वीडियो चाहिए, तो आप नीचे comment कर सकते हो, मैं उसमें पर वीडियो बना दूँगा, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए, have a nice day and take care होगा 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 है, तो आपको अक्वाद के वीडियो हैं।